हम असंतोष से प्रेरित नहीं होते। हमें बस आनंद और जीवन के लिए प्रेम प्रेरित करता है। रुचि करोड़ों डॉलर में नहीं है। मेरी रुचि 760 करोड़ लोगों में है। आत्म रूपांतरण के साधन किसी गुरु या संगठन के हाथों में नहीं होने चाहिए। वो हर इंसान के हाथों में होने चाहिए। यह हमारा सबसे पहला मिशन है कि अगले पाँच से आठ सालों में ये दुनिया में हर जगह उपलब्ध होना चाहिए, लगभग फ्री में अगर संभव हुआ तो। किसी को भी ये जीवन हर दिन दिव्यता का आनंद जाने बिना पूरा नहीं करना चाहिए। गुरु शब्द का अर्थ है उनका काम बस यही देखना है
How to make a life blossom into liberation.
कि इस जीवन को मुक्ति तक कैसे ले जाया जाए। उस पहलू के लिए आपको यह देखना होगा कि आप अज्ञानता का दर्द महसूस कर रहे हैं। आपको ना जानने के दर्द को जानना होगा। अगर आप ना जानने के दर्द को उस हद तक जानते हैं कि ये आपको भीतर से चीरने लगता है, आप खा नहीं पाते, सो नहीं पाते, आप कुछ नहीं कर पाते, क्योंकि ना जानने का दर्द आपको तोड़ रहा है, तब समाधान आएगा। और उस समाधान को अगर आप इंसानी रूप देना चाहते हैं तो हम उसे गुरु कहेंगे। जिस भी रूप में वो आए, वो गुरु ही है। गुरु के साथ बैठने का महत्व उनकी बातें सुनने में नहीं है। ये साधना के बारे में भी नहीं है। ये मुख्य रूप से आपकी चमड़ी को थोड़ा सा छीलने के बारे में है, ताकि गुरु आपके अंदर हर संभव तरीके से घुस सकें। क्योंकि प्रवचनों से आपका मनोरंजन होगा, शिक्षाओं से आपकी मूर्खता मजबूत होगी। अभ्यास, अगर आप दुष्ट हैं तो ये आपको और बेहतर दुष्ट बना देंगे।
Yes.
मैं इन सभी चीजों का मूल्य कम करने की कोशिश नहीं कर रहा। ये सभी चीजें हालाँकि बहुत मूल्यवान हैं, लेकिन फिर भी सही तरह की ऊर्जा के बिना ये जरूरी नहीं है कि वो आपको परम खुशहाली की ओर ले जाए। हाँ, शायद ये आपको इस समय के लिए खुशहाली पहुँचा दे, शायद आपकी सेहत अच्छी हो जाए, शायद आपका सिर दर्द दूर हो जाए, शायद कुछ तरीकों से ये आपको शक्तिशाली बना दे।
So, uh,
तो सबसे जरूरी चीज ये है कि जब तक जीवन की ऊर्जा की प्रकृति नहीं बदलती, वाकई कुछ नहीं बदलता।
ಶಿವ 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 ಎಂದೊಮ್ಮೆ ಶಿವ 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 ಎಂದೊಮ್ಮೆ.
यहां योग केंद्र में हमने जबरदस्त मात्रा में ऊर्जा का निवेश किया है। इतनी ऊर्जा कि अगर आप पत्थर की तरह हों तब भी
we can shake your spine a little bit.
हम आपकी रीढ़ को थोड़ा झकझोर सकते हैं, हम आप में गूंज पैदा कर सकते हैं, चाहे आप कोई भी हों। अगर आप थोड़े से इच्छुक बनकर आएं, अगर आप इच्छुक ना भी हों तो हम आप पर काम करने के लिए इच्छुक हैं। हमने दिन में कुछ समय तय किए हैं, सुबह शाम 6:20 बजे। उस समय ऊर्जा एक खास तरीके से इकट्ठी होती है। विशेष रूप से अगर आप दीक्षित हैं तो वो बहुत शक्तिशाली होगी। उसके बिना भी अगर आप किसी विचार, भावना या तस्वीर से इस स्थान से जुड़ते हैं तो हम ऐसा कर सकते हैं कि वो समय आपके लिए एक शक्तिशाली उपस्थिति का समय हो। तो छह बीस से लेकर छह चालीस तक, ये बीस मिनट, इसमें हमने जीवन लगाया है। हमने एक विशेष आयाम की ऊर्जा का कुछ अंश इसमें निवेश किया है। चाहे आप किसी भी टाइम जोन में हों, आपके समय के अनुसार छह बीस बजे सुबह या शाम में आप इसके लिए उपलब्ध हो सकते हैं।
अनंत संसार समुद्रतार नौकायिताभ्यां गुरुभक्तिताभ्यां वैराग्य।
चाहे किसी के पास बुद्धिमानी, योग्यता, धन, यश, शक्तिशाली पदवी जैसी कितनी ही चीजें हों, ये सभी चीजें किसी व्यक्ति के लिए तभी काम करेंगी जब वो कृपा प्राप्त कर लेता है। कृपा के बिना वही चीजें जिन्हें सौभाग्य समझा जाता है, वो उस व्यक्ति के खिलाफ काम करेंगी। वो काफी पीड़ा और दुख ला सकती हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण चीज है कृपा प्राप्त करना। सन्निधि कृपा पाने के लिए एक जबरदस्त साधन है। खुद में सच्चाई, सीधापन और सबसे बढ़कर सभी को खुद में शामिल करने की भावना के साथ जीवन जिएँ। अगर आप अपने विचार और भावना में एक विशेष स्तर पर लोगों को खुद में शामिल करें तो सन्निधि रूपांतरण का एक जबरदस्त साधन बन जाएगी आपके लिए और हर उस व्यक्ति के लिए जो उसके संपर्क में आता है।
So, may you know the divine.
मेरी कामना है कि आप दिव्यता को जानें। किसी को भी ये जीवन हर दिन दिव्यता का आनंद जाने बिना पूरा नहीं करना चाहिए। मूल रूप से ध्यानमय होना
Essentially means this.
का मतलब यह है कि आप अपनी मानसिक सच्चाई से दूर चले गए और एक अस्तित्वगत सच्चाई बन गए। तभी मैंने कहा, ये अग्नि की गोद है। जैसे ही आप अग्नि को छूते हैं, आप पूरी तरह से अस्तित्व के स्तर पर आ जाते हैं। सारी मानसिक बकवास गायब हो जाती है, है ना? तो जिस चीज की जरूरत है वो है थोड़ी और अग्नि, क्योंकि अगर जीवन की अग्नि थोड़ी ज्यादा तीव्रता से जलने लगे तो आप देखेंगे कि विचारों और भावनाओं का महत्व, पूरी शारीरिक और मानसिक बकवास का महत्व कम हो जाएगा। अगर आप बस इस अग्नि को बहुत तीव्रता से जलाएं तो सब कुछ कम हो जाएगा। अपना कितना जीवन और समय आप अपने शारीरिक और मानसिक मजबूरियों में लगाना चाहते हैं, यह निर्णय आपको अपने जीवन में लेना होगा।
मानवता का विकास असंतोष के कारण हुआ है, क्योंकि लोग क्रोधित हैं या एक दूसरे से ईर्ष्या करते हैं। युद्धों से विकास हुआ है, युद्ध विज्ञान को दुनिया में ले आया। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान विज्ञान का विस्फोट हुआ था।
विज्ञान का विकास युद्धों की वजह से नहीं हुआ था। युद्धों की वजह से विज्ञान का गलत इस्तेमाल हुआ था। तकनीक को विज्ञान मानने की गलती मत कीजिए, यह बहुत बड़ी गलती है। विज्ञान एक खोज है, इसका कोई वास्तविक उद्देश्य नहीं है। इंसानी बुद्धिमानी की यही प्रकृति है। अगर आप बुद्धिमानी को बिगाड़े ना तो हर इंसान कुदरती रूप से खोजेगा। ना बिगाड़ने से मेरा मतलब है, अगर आप उसे पहले से तैयार उत्तर न दें तो यह कुदरती रूप से खोजेगी। यह बहुत प्राकृतिक है। इंसानी बुद्धिमानी का स्वभाव ही यही है कि यह उससे कुछ ज्यादा बनना चाहती है जो यह अभी है। इसका मतलब यह नहीं है कि यह असंतोष है। आप अभी जहाँ भी हैं, आप अभी जहाँ भी हैं, हर इंसान जिसमें आप, ये सभी और मैं भी शामिल हूँ, हम कुछ ज्यादा करने के लिए मेहनत कर रहे हैं, है ना? क्या इसका मतलब यह है कि हमारे अंदर असंतोष है? नहीं, हम असंतुष्ट नहीं हैं। हम असंतोष से प्रेरित नहीं हैं। हमें बस आनंद और जीवन के लिए प्रेम प्रेरित करता है।
आप रावण के बारे में क्या कहेंगे? क्या उनमें ऐसा कुछ है जो हम आज भी उनसे सीख सकते हैं?
राम और रावण के बीच महत्वपूर्ण फर्क यह है कि राम नियंत्रित हैं। रावण एक जलता जीवन है। जब आप ऐसे जलते जीवन हो जिसमें नियंत्रण ना हो तो कभी-कभी आग आपको ही लग जाती है और आपको जला देती है। अगर आप वाकई जबरदस्त तरीके से जीना चाहते हैं तो आप में पूरा कंट्रोल होना चाहिए, चाहे बात जीवन की हो या आप एक मोटरसाइकिल चलाना चाहते हो या कार चलाना चाहते हैं या हवाई जहाज उड़ाना या जो भी। अगर आप उसे एक विशेष तरीके से करना चाहते हैं तो आप में पूरा नियंत्रण होना चाहिए। आपका नियंत्रण ही आपको तेजी और प्रेरणा देता है। आप बिना कंट्रोल के प्रेरित हो जाएं तो यह आपको जला देगा। एक तरह से उनके साथ भी यही हुआ था। राम पूरी तरह से कंट्रोल में है। हम राम की पूजा करते हैं क्योंकि एक के बाद एक हादसे होने के बाद भी उनका राज्य चला गया, उन्होंने अपनी पत्नी खो दी, उन्हें खोजकर वापस लाए और जब वो गर्भवती थी तब उन्हें फिर से खो दिया और उन्होंने अपने बच्चों को भी लगभग मार दिया था। कभी अपनी पत्नी को दोबारा नहीं देखा। लगातार मुसीबतें आईं, फिर भी उन्होंने कभी क्रोध नहीं पैदा किया रावण की तरह। वो गुस्सा नहीं हुए, वो किसी से बदला नहीं लेना चाहते थे, वो वैसे ही बने रहे। रावण को मारने के बाद वो प्रायश्चित करना चाहते थे क्योंकि उन्हें उसे मारना पड़ा था, क्योंकि उन्होंने रावण के सुंदर गुण देखे थे। पर उन्हें रावण को मारना पड़ा क्योंकि जीवन की परिस्थितियां ऐसी बन गई थी, तो वो प्रायश्चित करने के लिए गए, क्योंकि वो ऐसे हैं कि वो जीवन की परिस्थितियों को किसी भी तरह से खुद को परेशान नहीं करने देते। वो जैसे हैं वैसे ही बने रहते हैं। हम उनसे सहमत हैं या असहमत हैं, मुद्दा ये नहीं है। महत्वपूर्ण चीज ये है कि वो जीवन की परिस्थितियों को ये तय नहीं करने देते कि वो कौन है। वो खुद तय करते हैं कि वो कौन है। इस एक चीज के लिए हम उन्हें नमन करते हैं।
योग बहुत लोकप्रिय हो रहा है क्योंकि सिलिकॉन वैली में शुरू हो रहे उद्यमों को ज़बरदस्त फंड मिल रहे हैं और आप हमेशा योग को व्यवसाय बनाने के खिलाफ रहे हैं, तो आपका वो सुझाव किस बारे में है?
हम व्यवसाय के खिलाफ नहीं हैं, पर यह फाउंडेशन एक उद्देश्य से बनाई गई थी। हम वो उद्देश्य सिर्फ इसलिए नहीं बदल देंगे क्योंकि बाजार की स्थिति बदल गई है। वैसे भी कुछ नहीं बदला है। हमारी कोशिश ये है कि हर चीज को फ्री कैसे बनाया जाए। फिलहाल हम स्पॉन्सर ढूंढ रहे हैं। अगर जरूरी स्पॉन्सर आ जाएं तो हम शायद सभी बुनियादी कार्यक्रमों को फ्री में उपलब्ध कराएंगे। हमारी कोशिश यही है।
ऐसा करने में शायद कुछ और समय लगेगा। अगर मेरी आवाज़ बाहर फैलती है तो हम उससे व्यवसाय नहीं करना चाहते, क्योंकि मेरी रुचि करोड़ों डॉलर में नहीं है। मेरी रुचि 760 करोड़ लोगों में है, और ये संख्या भी बढ़ती ही जा रही है। तो अगर उन तक पहुँचने का एकमात्र तरीका व्यावसायिक उद्यम है तो आप एक व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। लेकिन मुझे शुरू करने के लिए ना कहें, क्योंकि मैं व्यवसाय के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन बस मैं खुद व्यवसाय नहीं हूँ। जो मैं हूँ उसकी शक्ति सिर्फ़ इसी में है कि मैं कोई लेन देन नहीं हूँ। गुरु पूर्णिमा के एक हिस्से के रूप में हम आज एक नई और थोड़ी सी बेहतर इनर इंजीनियरिंग ऑनलाइन दुनिया को उपलब्ध करा रहे हैं। पुराने की तुलना में इसमें ऐसी कई विशेषताएँ हैं जिनका आप आनंद ले पाएँगे। आप शंकरन पिल्लई को देख पाएँगे, अब वो भी स्क्रीन पर दिखेंगे। फिलहाल तीन भाषाएँ मिलेंगी, अंग्रेजी, हिंदी और रूसी। बाकी की सभी भाषाएँ शायद दो से तीन महीनों में उपलब्ध हो जाएँगी और कई सारी अंतर्राष्ट्रीय भाषाएँ भी अगले कुछ महीनों में उपलब्ध होंगी। अगर आप 25 साल से कम उम्र के हैं और आप इनर इंजीनियरिंग करना चाहते हैं तो आप अगले महीने में हमें बस एक ऐसी चीज के बारे में लिखिए जो आपने ये सोचे बिना की थी कि मेरा क्या होगा। बस एक सरल काम, अगर आप हमें उस बारे में लिखें कि मैंने ये सरल काम किया और मुझे ये चिंता नहीं थी कि मेरा क्या होगा। अगर आप ये छोटा सा काम करें तो आप इनर इंजीनियरिंग ऑनलाइन फ्री कर पाएँगे। 25 साल से कम उम्र। सभी सेनाओं के लिए, भारतीय सेनाओं के सभी सैनिकों के लिए, पुलिस, अर्धसैनिक बल, उन सभी को हम फ्री में उपलब्ध करा रहे हैं।
हमारा लक्ष्य है इसे धीरे धीरे पूरे विश्व को बिना किसी शुल्क के उपलब्ध कराना। लेकिन इसे लोगों तक पहुँचाने में काफ़ी खर्च आता है, इसलिए हम आप जितना चाहें उतना शुल्क देने के लिए कह रहे हैं। कुछ और समय लगेगा, हम स्पॉन्सर ढूंढ रहे हैं, क्योंकि आत्म रूपांतरण के साधन किसी गुरु या संगठन के हाथों में नहीं होने चाहिए, वो हर इंसान के हाथों में होने चाहिए। अब ऐसा समय आ रहा है जिसमें हम देखना चाहते हैं कि इसे पूरे विश्व तक कैसे पहुँचाया जाए। वो पैसे दे पाते हैं या नहीं, ये कभी भी मुद्दा नहीं रहा है, सिवाय इसके कि फाउंडेशन को चलाने का बोझ है और पैसों की जरूरत होती है। लेकिन मुझे लगता है कि आज दुनिया में जागरूकता इस तरह से फैल चुकी है कि बहुत से उदार लोग हैं जो स्पॉन्सर करना चाहते हैं। सबसे महत्वपूर्ण चीज ये है कि वो तकनीकें जो इंसान का जीवन रूपांतरित करती हैं, वो सभी के लिए उपलब्ध होनी चाहिए, कम से कम शुल्क पर या फ्री। यही लक्ष्य है। फिलहाल ये हमारा सबसे पहला मिशन है कि अगले पाँच से आठ सालों में ये दुनिया में हर जगह उपलब्ध होना चाहिए, लगभग फ्री में अगर संभव हुआ तो।